Hello friends, मैं Prabhjot kaur Sandhu स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल पर और आशा करती हूँ आप सब खुशी से अपने घरों में रह रहे होंगे अपनी फैमिली के साथ। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ bhartha और वो भी मटर वाला। तो इससे पहले कि मैं आपके साथ सारी रेसिपी शेयर करूं, प्लीज़ जो मेरे चैनल पर नए हैं वो मेरे चैनल को बेल के साथ सब्सक्राइब कर दीजिए, मेरी रेसिपी को शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। तो ये मैंने तेल रख दिया है और अब इसमें डाला है मैंने जीरा, एक, एक चम्मच ही डाला है, वो जो खाने वाला चम्मच होता है वो वाला। और ये लहसुन और अदरक डाला है कटा हुआ। और तेल मैंने यूज़ किया सरसों का, क्योंकि जो bhartha है वो सरसों के तेल में ज़्यादा अच्छा बनता है। तो तेल मैंने ज़्यादा यूज़ नहीं किया, हिसाब का ही डाला है। तो इसके बाद अब मैं डाल डालूँगी प्याज। ये जो थोड़े से चिपके नहीं रह जाते कटोरी में लहसुन और अदरक, वो बाद में डाला है। तो अब इसके बाद मैं डाल डाल रही हूँ ये प्याज, ये भी चॉप्ड है यानी फाइनली कट किए हुए हैं। तो ये मटर वाला जो bhartha है ना, बहुत ही स्वाद बनता है, बहुत मज़ेदार। तो इसलिए मैंने कहा चलो आपके साथ शेयर करती हूँ रेसिपी। ये टमाटर और हरी मिर्च है, तीन चार हरी मिर्च थी और दो तीन तीन टमाटर थे जो दरमियाने साइज़ के थे। अगर बड़े हो तो दो ही टमाटर लीजिए, और हरी मिर्च अगर तीखी हो तो दो ही बहुत है। तो अच्छी बनता है, अच्छा लगता है भरते में ये हरी मिर्च। और ये मैं अब मसाले डाल रही हूँ। कई लोग भरते में हल्दी नहीं डालते, लेकिन मैं डालती हूँ और ज़रा सी डालती हूँ क्योंकि मुझे सफ़ेद सफ़ेद bhartha अच्छा नहीं लगता। और ये लाल मिर्च डाली है। और नमक मैं दो तरह का यूज़ करती हूँ, एक जो सिंपल जो घरों में यूज़ होता है और एक मेरा सेंधा नमक होता है। एक चम्मच वो और एक चम्मच वो डाल रही हूँ। चम्मच छोटा है इसलिए ये मत समझिएगा कि बहुत ज़्यादा नमक डाला है। और ये मैंने गरम मसाला डाला है साथ में, बस ये इतने ही मसाले यूज़ किए हैं इसमें। और गरम मसाला भी हमारा इतना ज़्यादा गर्म नहीं होता क्योंकि तीन चीज़ों का ही मैं घर पर ही बनाती हूँ। धनिया होता है, जीरा होता है और काली मिर्च होती है बस। और ये थोड़ा सा पानी डाला क्योंकि मटर डालने हैं, मटरों को गलाने के लिए। अगर अकेला bhartha बनाना फिर पानी की ज़रूरत नहीं होती, फिर तो bhartha ऑलरेडी जो बैंगन होते हैं भुने हुए होते हैं। लेकिन अब मैंने मटर गलाने थे इसलिए मैंने पानी डाला थोड़ा सा। ये मैं मटर डाल रही हूँ। और यकीन कीजिए इतना लजीज, इतना स्वादिष्ट बना था bhartha कि बस झट से ही ख़त्म हो गया, पता ही नहीं चला कहाँ गया। ये मैंने ढक दूँगी और तब तक मैं अपने बैंगन छील लूँगी जो कि मैंने गैस पर भूने हैं। ये मैं छीलूँगी इनको अच्छे से और इनकी सफाई करूँगी अच्छे से। उनका ऑपरेशन भी करना है कि कहीं कुछ और ही चीज़ें जो बीच में होती हैं छुपी हुई वो ना हो, जो भरते का मज़ा ना ख़राब हो जाए। बड़े अच्छे से क्लीन करने होते हैं बैंगन। बस बैंगनों का यही थोड़ा सा दुख होता है कि ख़राब ना निकले बीच में से।
लेकिन मैंने बहुत ही अच्छे से क्लीन किया इनको, अच्छे से इनको साफ़ किया। कई लोग डंडियाँ भी डाल देते हैं भरते के बीच में, मैं नहीं डालती, मुझे हम हमारे कोई पसंद नहीं करता इनको बीच में। और ये मैंने अच्छे से इसको साफ़ कर लिया है भरते को। और अब मैं मिक्स कर दूँगी क्योंकि मटर है जो मेरे गल चुके हैं। और बस इतना सा काम था। हम मैं जा, हम ज़्यादा मैश नहीं करते इसको, मतलब भरते को ठीक ठीक है। ये देख रहे हैं मेरी स्ट्रक्चर इसका कितना अच्छा है, texture है जो इसका भरते का, और इतना स्वाद कि बस सभी उंगलियां चाट रहे थे। तो बस आज की वीडियो मेरी यहीं तक थी। आशा करती हूँ आपको पसंद आई होगी। मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।